इस्टुडेंट तो आज हम लोग करने वाले हैं चैप्टर थ्री क्लास सिक्स एक्सरसाइस देन सभी लोग अपनी टेस्ट बुक ओपिन कर लेंगे एंड फिल अप करेंगे फर्स्ट पर दिया गया है फिल इन दे बलैंक्स तो प्रोणाउंस उनको फिल करना है फ़र्च नंबर पर है यहां पर सीजर से ही राइट करते हैं यहाँ पर सीजर सही कर दिया वह दिए ने एक सीजर है तो यहां पर इट का हुआ चर्डिया हमने फिर नेक्स्ट है वी-मस्ट कंग्रेचुलेट डॉट-DOT फॉर हिस फैबलस सक्सेश कोई सक्सेश हो गया है तो इसकी बहुत सांदार सक्सेश पर उसको congratulate करना है तो क्या हो जाएगा him, okay, ourselves तो होगा नहीं खुद को गर नहीं रहाँ थर्ड नमबर पर दिया गया है he was the man फिर they thought was dead यहाँ पर क्या हो जाएगा who, who they thought was dead फोर्ड नमबर पर दिया गया it is very dark here, I cannot see anything, ठीक है something का use तब करते हैं जब हम कुछ देख सकते हैं और anything का जब negative sentence हो सीमा this is, this pencil is mine कोई कह रहा है सीमा this pencil is mine and that one is yours your नहीं करेंगे, yours करेंगे six number or somebody is at the door next is seven, seven पर क्या हो जाएगा what is the latest news ना की who is the latest news क्या हो जाएगा, what is the latest news at number पर दिया गया है Sita has a magazine the dot has picture in it जिसमें picture है which has picture in it and nine number पर what do you prefer, tea और coffee आपको क्या प्रफर किया जबता हो tea या फिर coffee next number, they have completed homework, all homework themselves ठीक है, खुश से उन्होंने complete कर लिया himself नहीं करेंगे, कि he के लिए himself आता है और दे के लिए themselves next exercise पर देखेंगे तो दिया गया है, rewrite the following sentences correctly, आपको फर्श नमर पर दिया गया she doesn't like to praise himself, तो she है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा herself, then हम change कर देंगे इसको she doesn't like to praise herself I am yours friend, देखो आपको yours तब यूज करना है pronoun होता है, जब उसके बाद noun न रखा हो अब यहाँ पर noun friend रखा है, तो कौन सा यूज होगा, your, I am your friend could you help this could you help his with the luggage, यहाँ पर क्या है could you help him क्या आप उसकी मदद कर सकते हो यहाँ पर objective case use होगा, जो की वर्प के बाद आता है his होता हमर पोसेश यूज यहाँ पर कोई noun नहीं दिया गया है तो his, अकेले हम use नहीं कर सकते है rather want to meet see, यहाँ पर meet के बाद क्या आएगा, objective case का कोई pronoun आएगा then हम इस पर करेंगे, राधा want to, राधा wants to meet her यहाँ पर क्या हो जाएगा, राधा wants to meet her as लगा देंगे, wants, okay and see को कर देंगे her फिर five number, we are revising our lesson नहीं हो जाएगा, क्या हो जाएगा, our lesson तो we are revising our lessons आपका exercise कतम हो जाता है, then आप लोग क्या करोगी, exercise complete कर लोगे और next chapter, next video पर cover करेंगे